नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों रिवीजन करने वाले हैं हम 30 साल से पूछे गए वन लाइनर का फॉर्मेट रहेगा, सुपर फास्ट क्वेश्चन रहेंगे, जल्दी जल्दी क्वेश्चन आपके करा दूंगा। तो प्लीज सभी से उम्मीद है हमारी मेहनत के लिए, हम आपके लिए मेहनत जी जान से कर रहे हैं, कोई भी कमी नहीं छोड़ रहे हैं। प्लीज लाइक कर देना। क्वेश्चन सेलेक्टेड हैं, क्वेश्चन अच्छे लेकर आ रहे हैं। वीडियो को बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। सुपर फास्ट स्पीड रहेगी क्योंकि रिविजन चल रहा है। राज्य के सप्तांग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो चाणक्य ने राज्य के सप्तांग सिद्धांत का प्रतिपादन किया। किस मुगल सम्राट को जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? तो जिंदा पीर औरंगजेब को कहा जाता है। क्लाइव के समय बंगाल में श्वेत विद्रोह हुआ था, इसे किसने और किस लिए किया था? तो श्वेत विद्रोह अंग्रेज सैनिकों ने भत्ते के लिए किया था। अंग्रेज जो सैनिक थे उनको भत्ते चाहिए थे इसलिए किया था। साइमन कमीशन ने शिक्षा के क्षेत्र में हुए विकास की समीक्षा के लिए किस समिति की स्थापना की? तो हरटाग समिति की स्थापना की थी शिक्षा के क्षेत्र में हुए विकास के लिए। गीत गोविंद ग्रंथ के लेखक जयदेव किस शासन के दरबारी थे? तो लक्ष्मण सेन के दरबारी थे जयदेव, गीत गोविंद की जिन्होंने रचना की थी। चारों आश्रमों का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो जाबालोपनिषद में चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है। सुत्त पिटक किस धर्म का प्रमुख ग्रंथ है? तो बौद्ध धर्म का जो है प्रमुख ग्रंथ है सुत्त पिटक। बौद्ध को किन तीन नामों से जाना जाता है? तो बुद्ध, तथागत और शाक्य मुनि के नाम से। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक कौन था? तो हरिशेन ने इलाहाबाद प्रशस्ति का लेख किया था। दिल्ली सल्तनत में प्रणाली का प्रारंभ किस शासक ने किया था? तो इल्तुतमिश ने प्रणाली का प्रारंभ किया था। अरबी भाषा में लिखी गई पुस्तक तहकीकात हिंद किसकी कृति है? तो अल बरूनी की कृति है तहकीकात हिंद। अकबर की भू राजस्व व्यवस्था के प्रवर्तक कौन थे? तो टोडरमल अकबर की भू राजस्व व्यवस्था के प्रवर्तक थे। जहांगीर के शासनकाल में असमत बेगम, एतमादुल्ला और आसफ खां किस गुट के प्रमुख सदस्य थे? तो ये नूर जहां के प्रमुख सदस्य थे ये तीनों। सर्वाधिक हिंदू मनसबदार किस मुगल सम्राट के शासनकाल में थे? तो औरंगजेब के शासनकाल में। महात्मा बुद्ध ने किस शासक के राज्यकाल में निर्वासन प्राप्त किया? तो अजातशत्रु के शासनकाल में। भारत में प्रचलित सबसे पहले सिक्के किस प्रकार के थे? तो नत शलाका प्रकार के थे। इतिहास प्रसिद्ध सिकंदर और दारा के युद्ध में सिकंदर और दारा कहाँ के राजा थे? तो सिकंदर यूनान का था और दारा ईरान का था। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों का सेनापति कौन था? तो सदाशिव राय भाऊजी। दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा प्रथम सुल्तान था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के टका और जीतल जारी किए थे? तो इल्तुतमिश ने टका और जीतल जारी किए थे। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो 1576 ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। साइमन कमीशन का वह कौन सा प्रथम सुल्तान था जो बाद में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना? तो क्लीमेंट एटली, ये बाद में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना।
किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम के मंदिर का निर्माण हुआ? तो पल्लव राजवंश के दौरान। दिग निकाय किस पिटक का ग्रंथ है? तो दीघ निकाय ये सूत्र पिटक का ग्रंथ है, खंड है, माफ कीजिएगा। अशोक काल में आहूत बौद्ध संगति का अध्यक्ष कौन था? तो मोगलीपुत्तिस्म, ये अशोक काल में जो बौद्ध संगति हुई थी उसका अध्यक्ष था। यवनिका किसके प्रयोग के लिए जाने जाने वाला यूनानी शब्द है? तो यवनिका संस्कृतों के नाटकों में पट्टा छेप के लिए जाना जाता है। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक कौन था? तो हरिषेण था। पाटलिपुत्र का पतन और कन्नौज का उत्थान गुप्त काल के किस चरण में हुआ? तो पाटलिपुत्र का पतन और कन्नौज का उत्थान गुप्त काल के अंतिम चरण में हुआ था। इतिहास में तूतीय हिंद उपनाम से कौन प्रसिद्ध हुए? तो अमीर खुसरो तूतीय हिंद नाम से प्रसिद्ध हुए। कुतुबुद्दीन ऐबक का लोकप्रिय उपनाम क्या है? तो लाख बख्श कहा जाता था कुतुबुद्दीन ऐबक को। प्रसिद्ध यवद्वीप का आधुनिक नाम क्या है? तो जावा यवद्वीप का आधुनिक नाम है। दक्षिण के अलावर तथा न्यूनार क्रमशः किस देवता के उपासक थे? तो आलावर जो थे ये विष्णु जी के और न्यूनार जो थे ये शिव जी के उपासक थे। सल्तनत काल में बड़े पैमाने पर नहरों का निर्माण किसने कराया था? तो सुल्तान फिरोज तुगलक ने कराया था। औरंगजेब ने शिवाजी को कैद कर किस शहर में रखा था? तो आगरा में रखा था। ऋग्वेद में किस दो तीर्थकरों का उल्लेख मिलता है? तो ऋषभदेव और अष्टनेमी का उल्लेख मिलता है। भैरव किस संप्रदाय के प्रमुख आराध्य हैं? तो भैरव जो है ये कापालिक संप्रदाय के प्रमुख आराध्य हैं। संगमकालीन दक्षिण भारत में भगवान कृष्ण की तुलना किस देवता से की गई? तो मेयो देवता से भगवान कृष्ण की तुलना की गई। किस स्मृति से पता चला कि गुप्तकालीन न्याय व्यवस्था में न्यायालय के चार वर्ग थे? तो नारद स्मृति में पता चला था कि न्यायालय के चार वर्ग थे। कल्प सूत्र के रचनाकार कौन थे? तो भद्रबाहु कल्प सूत्र के रचनाकार थे। अवनाद कल्पलता ग्रंथ के रचनाकार कौन है? तो क्षेमेंद्र ने अवनाद कल्पलता नाम का ग्रंथ लिखा है। प्राचीनतम तमिल व्याकरण तोलकपियम किस संगम की रचित पुस्तक है? तो द्वितीय संगम की रचित पुस्तक है तोलकपियम, ये तमिल व्याकरण है। गुप्त वंश के प्रथम और अंतिम शासक क्रमशः कौन थे? तो श्रीगुप्त प्रथम और विष्णुगुप्त अंतिम शासक। मेहरौली लोह स्तंभ कहाँ स्थित है? दिल्ली में मेहरौली लोह स्तंभ स्थित है। हर्षवर्धन किस राजवंश का अंतिम शासक था? तो पुष्यभूति वंश का अंतिम शासक था। सिकंदर की मृत्यु किस स्थान पर हुई? तो बेबीलोन में स्थान में सिकंदर की मृत्यु हुई। प्रवरसेन ने 4 अश्वमेध यज्ञ किए थे, वह किस राजवंश का था? तो प्रवरसेन वाकटक राजवंश का था। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख कौन था? तो मीर बख्शी सैनिक विभाग का प्रमुख था। नचिकेता और यम के बीच सुप्रसिद्ध संवाद उल्लिखित है, तो ये कठोपनिषद में उल्लिखित है। सिंध पर मोहम्मद बिन कासिम ने पहली बार कब आक्रमण किया था? तो 711 ईस्वी में सिंध पर मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण किया था। हुमायूं नामा किसकी कृति है? तो गुलबदन बेगम की कृति है हुमायूं नामा। दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा कौन सी थी? तो फारसी भाषा दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा थी। पंच सिद्धांतिका, बृहद संहिता और बृहद जातक ये किसकी रचना है? तो ये सभी रचनाएं जो है ये वराह मिहिर की रचनाएं हैं।
क्षिप्रा नदी के किनारे बसा कौन सा चंद्रगुप्त द्वितीय का पश्चिमी राजधानी थी? तो उज्जैन चंद्रगुप्त द्वितीय की पश्चिमी राजधानी थी। सातवाहन वंश में सर्व शिक्षा के रूप में किन दो महिलाओं ने शासन किया था? तो सर्व शिक्षा के रूप में नागनिका और गौतमी ने शासन किया था। बौद्ध ग्रंथों में मिलेंडर को किस नाग से अभिहित किया गया है? तो मिलिंद नाम से अभिहित किया गया है। बौद्ध ग्रंथों में मिलेंडर को मिलिंद कहा गया है। कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी जाती है? तो गांधार कला शैली को ग्रीक बौद्ध शैली कहा जाता है। देवी चंद्रगुप्तम की रचना किसने की? तो देवी चंद्रगुप्तम की जो रचना की है ये की है आपकी विशाख दत्त ने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अर्धनारीश्वर की कल्पना हिंदू धर्म के किस मत में है? तो शैव मत में अर्धनारीश्वर की कल्पना है। 1206 ईस्वी में और 1206 ईस्वी से 1290 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत पर किस वंश का राज रहा? तो तथाकथित गुलाम वंश का राज रहा। अकबर का राज्याभिषेक 14 वर्ष की आयु में हुआ था। यह कहाँ संपन्न हुआ? तो कालानौर में। जहांगीर की मृत्यु के पश्चात नूरजहां ने किसे मुगल सम्राट घोषित किया था? तो शहयार को मुगल सम्राट घोषित किया गया था। हिंदुओं के दो प्राचीनतम महाकाव्य कौन कौन से? तो रामायण और महाभारत। भारत आने वाला पहला चीनी यात्री कौन था? तो फायांग सबसे पहले भारत आया था। बौद्ध ग्रंथों पर भाष्य प्रस्तुत करने के लिए चौथी बौद्ध सभा किसके शासनकाल में हुई थी? तो कनिष्क के शासनकाल में चौथी बौद्ध संगति हुई थी। 1175 से 1206 ईस्वी तक भारत पर किस विदेशी शासक ने लगातार हमले किए थे? तो शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी ने लगातार हमले किए थे। प्रसिद्ध इतिहास लेखक अलबरूनी का वास्तविक नाम क्या था? तो अलबरूनी का वास्तविक नाम अबू रेहान मोहम्मद था। दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान कौन था? तो इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का आखिरी सुल्तान था। अनंत वर्मन द्वारा निर्मित लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित है? तो लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित है। मराठा साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक किसे माना जाता है? तो बाजीराव प्रथम को। जैन मतावलंबियों ने किस आम बोलचाल की भाषा को अपनाया था? तो प्राकृत भाषा को अपनाया था। सर्वप्रथम किस शासक के द्वारा चलाए गए सिक्कों पर बुद्ध की मूर्ति के बने होने का संकेत मिला? तो कनिष्क ने सबसे पहले बुद्ध की मूर्ति बने होने वाले सिक्के चलाए थे। महाजनपदों में से किस महाजनपद की राजधानी का नाम गिरिव्रज था? तो मगध की राजधानी थी गिरिव्रज। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में गुप्तचारों को क्या कहा गया है? तो गूढ़ पुरुष कहा गया है गुप्तचरों को। बिंदुसार की मृत्यु के समय अशोक कहाँ का वायसराय था? तो बिंदुसार की मृत्यु के समय जो अशोक था वो उज्जैन का वायसराय था। इस्लामी आचार विचार के कानून को क्या कहा जाता है? तो शरीयत इस्लामी आचार विचार का कानून कहलाता है। कोणार्क उड़ीसा में प्रसिद्ध सूर्य मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो नरसिंह वर्मन प्रथम ने सूर्य मंदिर का निर्माण कराया था कोणार्क वाला। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बावरी किस भाषा में लिखी है? तो तुजुक ए बावरी तुर्की भाषा में लिखी गई है। मुगल काल में जासूस और गुप्त सूचनाओं के संवाहक को क्या कहा जाता था? तो हरकारा कहा जाता था, जो जासूस था और गुप्त सूचनाओं को देता था।
शिवाजी को स्वतंत्र की भाव की प्रेरणा किससे प्रदान की थी? तो स्वतंत्र भाव की प्रेरणा ये माता जीजाबाई और गुरु रामदास ने प्रदान की थी। वैशाली किस महाजनपद की राजधानी थी? तो वज्जी की राजधानी थी वैशाली। कण्व वंश की स्थापना वसुदेव ने की थी और इस वंश का अंतिम शासक कौन था? तो सुशर्मा इस वंश का आखिरी शासक था। रुद्रदामन के शासनकाल में कौन सा स्थल शिक्षा का प्रमुख केंद्र था? तो उज्जैनी ये शिक्षा का प्रमुख केंद्र था रुद्रदामन के शासनकाल में। दिल्ली सल्तनत की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय हुआ? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने सबसे ज्यादा विस्तार किया था दिल्ली सल्तनत का। स्वतंत्र राजपूत राज्य मेवाड़ का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन हुआ था? तो राणा कुंभा सबसे प्रसिद्ध शासक था। कालानौर में राजाभिषेक के समय अकबर की आयु क्या थी? तो 14 वर्ष अकबर की आयु थी। मराठा राज्य के स्वतंत्र शासक के रूप में 1674 ईस्वी में शिवाजी का विधिवत राज्याभिषेक कहां पर हुआ था? तो रायगढ़ के किले में या रायगढ़ के दुर्ग में शिवाजी का अभिषेक हुआ था। किस पेशवा के समय मराठा संघ की समस्त शक्ति पेशवा के हाथों में आ गई? तो बाजीराव प्रथम के समय ये हुआ था। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त के रूप में इस्तमरारी बंदोबस्त का सूत्रपात किस गवर्नर जनरल ने किया था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इस्तमरारी बंदोबस्त का सूत्रपात किया था। 1931 में महात्मा गांधी ने किस वायसराय के साथ बातचीत कर समझौता किया था? तो लॉर्ड इरविन के साथ गांधी इरविन समझौता हुआ था, आप सभी को पता होगा। पूर्व मुगल काल में भारत की यात्रा करने वाला इब्ने बतूता किस देश का निवासी था? तो इब्ने बतूता ये मोरक्को का था। मोहनजोदाड़ो का सबसे प्रमुख सार्वजनिक स्थल किसे माना जाता है? तो विशाल स्नानागार को सबसे प्रसिद्ध सार्वजनिक स्थल माना जाता है। कल्पसूत्र नामक महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना किसने की? तो भद्रबाहु ने कल्पसूत्र नामक महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की थी। किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को वृषल और कुलहीन कहा गया था? तो मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य को वृषल और कुलहीन कहा गया है। अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सर्वप्रथम 1837 ईस्वी में किस विद्वान ने सफलता हासिल की थी? तो जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सफलता हासिल की। 1175 ईस्वी से 1206 ईस्वी तक भारत पर किस विदेशी शासक ने लगातार आक्रमण किया? ये क्वेश्चन पढ़ा चुका हूं अभी आपको। मोहम्मद गौरी। तारीख ए फिरोज शाही किसकी रचना है? तो जियाउद्दीन बर्नी की रचना है तारीख ए फिरोज शाही। अकबर ने इबादत खाना की स्थापना की थी कहां पर? तो फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना की स्थापना की थी अकबर ने। भारतीय भाषा शास्त्र का सर्वाधिक प्राचीन कौन सा है? तो भारतीय भाषा शास्त्र अष्टाध्यायी सबसे प्राचीन है। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पुस्तक मालविका अग्निमित्रम के रचनाकार कौन है? तो मालविका अग्निमित्रम के रचनाकार कालिदास थे। देवगढ़ का दशावतार मंदिर किस काल की मंदिर कला का सर्वोच्च उदाहरण माना जाता है? तो गुप्तकालीन मंदिर कला का सबसे अच्छा उदाहरण माना जाता है। भागवत मत की उत्कृष्ट और प्राचीनतम व्याख्या है? तो भागवत गीता भागवत मत की उत्कृष्ट और प्राचीनतम व्याख्या है। दिल्ली की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय हुआ था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय। दिल्ली का अंतिम हिंदू नवाब कौन था? तो हेमू दिल्ली का अंतिम हिंदू नवाब था।
प्रसेनजीत किस महाजनपद का एक विख्यात शासक था? तो प्रसेनजीत कौशल महाजनपद का विख्यात शासक था। प्रसिद्ध शासक हर्षवर्धन किस राजवंश से संबंधित था? तो थानेश्वर के पुष्यभूति राजवंश से हर्षवर्धन का संबंध था। तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तो तुगलक वंशी नसरुद्दीन महमूद शाह के समय तैमूर लंग आक्रमण करने आया था। आर्यों की भाषा संस्कृत थी और आर्यों के समय समाज में कौन कौन से वर्ण थे? तो आर्यों के समय समाज में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र थे। मौर्य सम्राट अशोक का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो पाटलिपुत्र में हुआ था। किस प्राचीन भारतीय शासक को 100 युद्धों का विजेता माना जाता है? तो समुद्रगुप्त को 100 युद्धों का विजेता माना जाता है। सोलंकी वंश के किस शासक के शासनकाल में महमूद गजनवी, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया? तो भीम प्रथम के समय महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया। नूरजहां की स्थापत्य कला की महत्वपूर्ण कृतियां थीं तो जहांगीर का मकबरा और एतमा उद्दौला का मकबरा, ये नूरजहां के समय का है, महत्वपूर्ण कृतियां हैं। बौद्ध शब्दावली में धर्मचक्र प्रवर्तन से एक प्रतिभाशाली से क्या निर्देशित होता है? तो धर्म चक्र प्रवर्तन बुद्ध का सबसे पहला उपदेश। एक मुकुटधारी राजा को सदा धर्म की दृष्टि से रहकर शासन करना चाहिए, ये किसका कथन था? तो कृष्णदेव राय ने बोला था कि सदा धर्म की दृष्टि से रहकर शासन करना चाहिए। जातकों में मुख्य रूप से किसका वर्णन मिलता है? तो जातकों में गौतम बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाओं का वर्णन मिलता है। ऋग्वेद में सर्वाधिक सूक्त किन दो देवताओं को संबोधित हैं? तो इंद्र और अग्नि को सबसे ज्यादा सूक्त जो है संबोधित हैं। संसारिक दुखों से मुक्ति हेतु बुद्ध ने किस मार्ग की बात कही है? तो अष्टांगिक मार्ग की बात कही है। कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी गई है? तो गांधार शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी गई है। फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित मध्यकालीन किस नगर को सिराज ए हिंद उपाधि से नवाजा गया है? तो जौनपुर को सिराज ए हिंद जो है उपाधि से नवाजा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, अकबर के इबादत खाना की स्थापना कहाँ की गई है? तो फिर फतेहपुर सीकरी में। किस मुगल शासक का राज्याभिषेक दो बार हुआ? तो औरंगजेब का हुआ था दो बार। महमूद गजनवी ने भारतीय आक्रमण को अलबरूनी, महमूद गजनवी के भारतीय आक्रमण को अलबरूनी ने किसकी संज्ञा दी है? तो जिहाद या पवित्र युद्ध की संज्ञा दी है। चीनी बौद्ध यात्री हेनसांग ने वातापी की यात्रा की थी, उस समय वहां का शासक कौन था? तो पुलकेशिन द्वितीय के समय हेनसांग वातापी पहुंचा था। अजातशत्रु किस वंश का शासक था? तो हर्यक वंश का शासक था अजातशत्रु। वेदों का अपौरुषेय क्यों कहा जाता है वेदों को? तो मान्यता के अनुसार इनकी रचना देवताओं द्वारा हुई है। अस्तो मा सदगमय कहाँ से लिया गया है? तो ऋग्वेद से अस्तो मा सदगमय लिया गया है। पूर्व मुगल काल में भारत की यात्रा करने वाला इब्ने बतूता किस देश का निवासी था? तो मोरक्को का निवासी था। प्राचीन भारत में लिखे गए पहले महाकाव्य के लेखक कौन माने जाते हैं? तो वाल्मीकि माने जाते हैं। अबू रेहान महमूद किस इतिहास का प्रसिद्ध वास्तविक इतिहासकार का प्रसिद्ध वास्तविक नाम था? तो अलबरूनी का वास्तविक नाम था।
अगला क्वेश्चन देखिए, 1206 से 1290 तक दिल्ली सल्तनत किस वंश के अंडर में था? तो गुलाम वंश उस समय वहां पर शासन कर रहा था। नूरजहां ने किसको एतमाद उद दौला की उपाधि दी थी? तो अपने पिता मिर्जा गयास बेग को एतमाद उद दौला कहा था उन्होंने, नूरजहां ने। मराठा राज्य के स्वतंत्र शासक के रूप में 1674 ईस्वी में शिवाजी का विधिवत राज्याभिषेक कहां पर हुआ था? तो रायगढ़ के दुर्ग में हुआ था। भारत का आइंस्टाइन कहा जाता था तथा तुलना मार्टिन लूथर किंग से की जाती थी। तो नागार्जुन को भारत का आइंस्टाइन कहा जाता था और मार्टिन लूथर किंग से उनकी तुलना की जाती थी। सल्तनत कालीन किस शासक ने खलीफा की सत्ता स्वीकार करने से इनकार कर स्वयं को खलीफा घोषित कर दिया था? तो मुबारक शाह खिलजी ने स्वयं को ही खलीफा घोषित कर दिया था। भारत पर तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली की गद्दी पर कौन सत्तासीन था? तो तैमूर के आक्रमण के समय नसरुद्दीन महमूद तुगलक। भारत में पूर्णतः इस्लामी परंपरा के आधार पर निर्मित प्रथम मस्जिद कौन सी है? तो जमात खाना मस्जिद सबसे पहली मस्जिद है इस्लामी परंपरा के आधार पर। किस मुगल सम्राट ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी की सजा दी थी? तो जहांगीर ने अर्जुन देव को फांसी की सजा दी थी। चेतक नामक प्रसिद्ध ऐतिहासिक घोड़ा किस राजपूत राजा का था? तो राणा प्रताप का घोड़े का नाम था, महाराणा प्रताप जी के घोड़े का नाम था चेतक। दास प्रथा संपूर्ण सल्तनत में प्रचलित रही, परंतु सर्वाधिक दास किस शासक के पास थे? तो फिरोज शाह तुगलक के पास सबसे ज्यादा शासक दास थे। नृत्य करते नटराज की मूर्ति धातु ढालने की कला की चरम सीमा का प्रतीक था। यह किसके काल में हुआ था? तो चोल वंश के काल में नृत्य करते नटराज की मूर्ति को ढाला गया था। सन 1556 ईस्वी में किस स्थान पर हुए युद्ध के पश्चात विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ? तो रक्षसी तगड़ी तालीकोटा का युद्ध में विजयनगर साम्राज्य का पतन हो गया। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद स्तंभ की प्रशस्ति के लेख की विषय वस्तु किसने लिखी थी? तो हरिशेन ने लिखी थी। अहिल्याबाई किस शासक परिवार की थी? तो अहिल्याबाई होलकर परिवार की थी। रामचरितमानस के रचयिता संत तुलसीदास किस मुगल कालीन बादशाह के समकालिक थे? अकबर के समकालिक थे। आदि शंकर जो बाद में <clears throat> Shankaracharya बने का जन्म कहाँ हुआ था? तो केरल के कलांडी ग्राम में हुआ था। संगम साहित्य का मुख्य विषय थीम क्या थी? तो युद्ध और प्रेम, ये संगम साहित्य का मुख्य विषय था। दिल्ली की गद्दी पर जब नसरुद्दीन तुगलक सत्तासीन था तब भारत पर किसने आक्रमण किया था? तो तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था। किस भारतीय को भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है तथा उसकी तुलना मार्टिन लूथर से की जाती है? आपको बता चुका हूं, नागार्जुन। चोल राजाओं में से किस एक ने सिलोन पर विजय प्राप्त की? तो राजेंद्र ने। संगमकालीन सर्वाधिक प्राचीन एवं प्रचलित देवता मुरुगन, नुरुगन नहीं, मुरुगन होना चाहिए, मुरुगन थे और कालांतर में इसे क्या कहा गया? तो सुब्रमण्यम कहा गया। तोलकपियम ग्रंथ का संबंध किस संगम काल से है? तो द्वितीय संगम काल से है।
जय हिंद का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प पाकिस्तान प्रस्ताव स्वीकार किया? 1940 में।